इनकलाब इनकलाब मेरे प्यारे दिल्ली वासियों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार सब को मेरा प्रणाम आज आपके बेटे ने तीसरी बार मुख्य मंत्री पद की शबत ली है ये मेरी जीत नहीं है ये आप लोगों की जीत है ये एक एक दिल्ली वाले की जीत है ये एक एक मा की जीत है एक एक बहन की जीत है एक एक युवा की जीत है ये एक एक विद्यार्थी की जीत है स्टूडेंट्स की जीत है ये हर दिल्ली वाले की एक एक परिवार की जीत है पिछले पांच सालों में हमारी यही कोशिश रही है कि किस तरह से हम लोग एक-एक दिल्ली वाले के दिल्ली के एक-एक परिवार की जिन्दगी में खुशाली ला सकें एक-एक दिल्ली वाले की जिन्दगी में थोड़ी सी राहत ला सकें पिछले पांच साल में हम लोगों की यही कोशिश रही है कि किस तरह से दिल्ली का खूब तेजी से के साथ विकास हो और दोस्तों अगले पांच साल भी आगे भी हमारी यही कोशिश जारी रहेगी सब लोग अपने अपने गाउं में फोन करके बोल देना हमारा बेटा सीम बन गया दुबारा अब चिंता की कोई बात नहीं है अभी चुना हुए कुछ लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया कुछ लोगों ने बीजेपी को वोट दिया कुछ लोगों ने कॉंग्रेस को वोट दिया कुछ लोगों ने अन्य पार्टियों को वोट दिया लेकिन आज जब मैंने मुख्यमंत्री पद की शपत लिये आज से मैं सबका मुख्यमंत्री हूँ मैं आमाद्मी पार्टी वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं बीजेपी वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं कॉंग्रेस वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं दूसरी पार्टी वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ पिछले पान साल जब मैंने काम किया मैंने कभी किसी के साथ सौतेला विवहार नहीं किया मैंने कभी किसी का ये कहके काम नहीं रोका कि तुम बीजेपी वाले हो तुमने मेरे को वोट नहीं दिया था इसलिए मैं तुम्हारा काम नहीं करूँगा मेरे पास कोई बीजेपी वाला आया या कॉंगरेस वाला आया या दूसरी पार्टी वाला आया मैंने सब के काम करे मेरे को पता चला ये मोहला BJP का है मैंने वहाँ भी गलियां बनवाई वहाँ भी पानी की पाईपलाइन डलवाई सबके लिए काम करा मैंने और आने वाले पांग साल के अंदर भी आज मैं अपने सारे दिल्ली के 2 कροड़ दिल्ली वासियों को अपने दिल्ली के दो करोड दिल्ली परिवार को ये कहना चाहता हूँ चुनाव खतम हो गया आपने जिसको भी वोट दिया अब आप सारे जने आप सारे दिल्ली के दो करोड लोग मेरा परिवार हो आप चाहे किसी भी पर्टी के हो आप मेरे परिवार का हिस्सा हो कभी भी कुछ भी काम हो बिना हिचक मेरे पास आ जाना सब का काम करूँगा चाहे कोई किसी पार्टी का हो चाहे कोई किसी धर्म का हो चाहे कोई किसी जात का हो चाहे कोई अमीर हो चाहे कोई गरीब हो और अपने को दिल्ली के लिए भी बहुत बड़े-बड़े काम करने हैं बहुत बड़े-बड़े काम करने हैं दिल्ली के लिए मैं अकेला नहीं कर सकता आप दो करोड लोगों के साथ मिलके हम लोग दिल्ली को अच्छी बनाएंगे, खुबसूरत बनाएंगे मैं सब के साथ मिलके काम करना चाहता हूँ चुनाव खतम हो गए चुनाव में खूब राजनीती होती है हुई राजनीती किसी ने किसी को कुछ कहा किसी ने किसी को कुछ कहा हमारे विरोधियों ने हमको जो कुछ बोला हमने उनको माफ कर दिया आज मैं उनसे भी निवेदन करता हूँ अपने विरोधी पक्षवालों से भी निवेदन करता हूँ कि जो कुछ राजनेति कुठा-पटा खुई चुनाओं में सारी भूल जाओ अब मैं सारी पार्टियों के साथ मिलके दिल्ली का विकास करना चाहता हूँ मैं केंदर सरकार के साथ भी मिलके दिल्ली को आगे ले जाना चाहता हूँ दिल्ली को दुनिया का नंबर वन देश बनाना चाहते हैं हम लोग हम केंदर सरकार के साथ मिलके काम करेंगे मैंने आज इस कारिकरम के लिए प्रधान मंत्री जी को भी नियोता भेजा था वो शायद व्यस्त हैं किसी और कारेक्रम में आ नहीं पाए लेकिन मैं आज इस मंच के जरीए प्रधानमंत्री जी से और केंद्र सरकार से दिल्ली को आगे विकास करने के लिए और दिल्ली को आगे बढ़ाने के लिए उनका भी आशिरवात चाहता हूँ दिल्ली वालो आप लोगों ने दिल्ली देश के अंदर इस चुनाओं में एक नई राजनीती को जनम दिया है एक नई राजनीती इस देश के अंदर पैदा हुई है काम की राजनीती स्कूल की राजनीती अस्पताल की राजनी ती 24 घंटे बिजली की राजनी ती सस्ती बिजली की राजनी ती पानी की राजनी ती अच्छी सडकों की राजनी ती महिलाओं की सुरक्षा की राजनी ती भरश्टा चार मुक्त भारत की राजनी ती 21 सदी के भारत की राजनी ती एक नई किसम की राजनीती दिल्ली के लोगों ने देश के अंदर शुरू की है ये राजनीती क्या है मैं चंद पंक्तियों से इसको समझाना चाहूंगा जब भारत मा का हर बच्चा अच्छी शिक्षा पाएगा तभी अमर तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब भारत के हर बंदे को अच्छा इलाज मिल पाएगा तभी अमर तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब सुरक्षा और सम्मान महिलाओं में आत्म विश्वास जगाएगा जब हर नौजवान के माथे से बेरोजगार का तमगा हट जाएगा तभी अमर तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब हर भारतवासी जीवन की मूल भूत सुविधाएपाएगा जब धरम जाती से उपर उठकर हर भारतवासी केवल भारत को आगे बढ़ाएगा तभी अमर तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा दोस्तों यह है नई राजनीती और नई राजनीती का डंका पूरे देश में बजने लग दिया है जगे जगे से खबर आ रही है फलानी सरकार ने महला क्लिनिक बनाने शुरू कर दिये देश भर से खबर आ रही है इस सरकार ने 100 यूनिट बिजली मुफ्त कर दी उस सरकार ने 75 यूनिट बिजली मुफ्त कर दी दिल्ली वालो आपने कमाल तो कर दिया पूरी दिल्ली के अंदर डंका बजरा आप लोगों का पूरे देश के अंदर डंका बजरा आप लोगों का अब देश में अगर कोई नेता कहता है सरकारी स्कूल ठीक नहीं हो सकते तो वहां के लोग कहते हैं दिल्ली की तरफ देखो पूरे देश में कोई नेता कहता है सरकारी अस्पदार ठीक नहीं हो सकते तो वहां के लोग कहते हैं दिल्ली की तरफ देखो कोई नेता कहता है 24 घंटे बिजली नहीं आ सकती तो वहाँ के लोग गहते हैं दिल्ली के तरफ देखो दिल्ली के लोगों ने देश की राजनीती बदल के छोड़ दिये दोस्तो आज मुझे बहुत खुशी है कि आज हमारे साथ इस मंच पे हमारे चीफ गेस्ट दिल्ली के निर्माता दोनों तरफ मेरे मौझूद है कौन है ये निर्माता दिल्ली को कौन चलाता है दिल्ली को केजवी वाल नहीं चलाता दिल्ली को कोई नेता नहीं चलाता दिल्ली को कोई पार्टी नहीं चलाती दिल्ली को कोई बड़े बड़े लोग नहीं चलाते दिल्ली को कौन चलाता है दिल्ली को दिल्ली के टीचर्ज चलाते है दिल्ली को दिल्ली के डॉक्टर चलाते है दिल्ली को दिल्ली के आटो वाले चलाते है दिल्ली को दिल्ली के रि पारी चलाते हैं फैक्टरी वाले चलाते हैं जो लोगों को रोजगार देते हैं आज मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ विजे कुमार एक बच्चा मौजूद है आईटी में पढ़ता है यह आईटी से निकल के देश की सेवा करेगा ऐसे युवाओं के उपर हमारे देश क का भविश्य निर्भर करता है आज मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ दल्बीर सिंग जी मौजूद हैं नजवगर से आएं पहले टीचर थे बच्चों का भविश्य बनाते थे रिटायर हो गए अब किसानी करते हैं आपके पेट के लिए आपके लिए अनुगाते हैं निधी कुपता जी मौजूद हैं आप रोज मेट्रो में जाते हो ना अपने घर से ओफिस ओफिस से घर ये मेट्रो चलाती हैं मेट्रो में पाइलेट हैं मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ हरुन कुमार जी मौजूद हैं बस में मार्शल का काम करते हैं आपकी सुरक्ष करके ले जा रहे थे इन्होंने अपनी जान की बाजी लगा कर उस बच्ची को बचाया और गुंडों को पुलिस के हुआ किस दोस्तों ऐसे लाखों करोडो दिल्ली के निर्माता रोज दिल्ली को चलाते हैं नेता तो आते जाते रहते हैं पार्टियां आती जाती रहती हैं लेकिन दिल्ली आगे बढ़ती है तो इन लोगों की वज़े से आगे बढ़ती है एक बार जोरदार तालियां दिल्ली के सारे निर्माताओं के लिए कुछ लोग कहते हैं कि केजरिवाल सब कुछ फ्री करता जा रहा है। केजरिवाल सब कुछ फ्री करता जा रहा है। दोस्तों इस दुनिया के अंदर जितनी भी अन्मोल चीजें हैं। भगवान ने सारी फ्री बनाई है। मा जब अपने बच्चे को प्यार करती है तो वो प्यार फ्री होता है बाप जब अपने बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए एक वक्त की रोटी निखाता तो उस बाप की तपस्या फ्री होती है श्रवन कुमार जब अपने माभाप को तीर थ्यात्रा पे लेके गया था और श्रवन कुमार जी की मौत हो गई श्रवन कुमार की सेवा भी फ्री सेवा थी केजरी वाल अपने दिल्ली वालों को प्यार करता है दिल्ली वाले अपने केजरी वाल को प्यार करते हैं ये प्यार भी फ्री प्यार है दोस्तों इसकी कोई कीमत में मैं ये सोच रहा था मैं अब क्या अपने बच्चों से सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से फीस लेना शुरू कर दूँ लानत है SSCM के उपर मैं अपने अस्पतालों में इलाज कराने वाले लोगों से दवाईयों के पैसे लेने शुरू कर दूँ मैं अपने अस्पतालों में आने वाले मरीजों से operation के पैसे लेने शुरू कर दू टेस्टों के पैसे लेने शुरू कर दू लानत है मेरी जिन्दगी के उपर अगर मैं ऐसा करता हूं तो दोस्तो मेरा एक सपना है और मैं समझता हूं देश के हर आदमी का वो सपना है हर भारतवासी का वो सपना है हम चाहते हैं एक ऐसा टाइम आए और आएगा जरूर आएगा आने वाला भविश्य दुनिया के अंदर भारत का भविश्य होने वाला है ऐसा समय आएगा जब पूरी दुनिया के अंदर भारत का डंका बजेगा लंडन के अंदर भी भारत का डंका बजेगा टोकियो के अंदर भी भारत का डंका बजेगा औस्ट्रेलिया के अंदर भी भारत का डंका बजेगा अफरीका के अंदर भी भारत का डंका बजेगा अमरीका के अंदर भी भारत का डंका बजेगा और दोस्तों वो संभव इस नई राजनीती से होगा जिस राजनीती के शुरुआत आप लोगों ने इस चुनाव से किये दो